Hello dear friends, welcome to NET classes C S and paper one. Friends, मैं ज्योति कुमारी आप लोगों को artificial intelligence के लेक्चर्स दे रही हूँ। कुछ लेक्चर मैंने कॉन्सेप्ट पे दिए, लेकिन अब क्या है कि मैं जो कॉन्सेप्ट पढ़ा चुकी हूँ वही फिर previous year question जब करा रही हूँ तो फिर से मैं रिपीट करा रही हूँ। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं डायरेक्ट previous year question कराऊँ और उसी के साथ कॉन्सेप्ट कराऊँ, तो आपको को थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आएगा और ये पता चलेगा कि एग्ज़ाम में ये चीज़ आता है तो उससे रिलेटेड आप कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं दो बार किसी चीज़ को करके आपका भी टाइम किल होगा, मेरा भी अननेसेसरी, हम क्यों दो बार एक ही कॉन्सेप्ट को पढ़ाएँ। तो हम क्वेश्चन के साथ सारा कॉन्सेप्ट करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है, if H star represents an estimate of cost of getting from the current node N to the goal node and H represents actual cost of getting from current node to the goal node, then A star algorithm gives an optimal solution if. देखिए, सबसे बड़ी बात, आप ऑप्शन के थ्रू जा सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने में। सबसे पहले तो आपको कॉन्सेप्ट पता है कि किसी भी, जैसे एच स्टार है, ए स्टार है, तो इसमें ऑप्टिमल सॉल्यूशन कब आएगा, जब हम कम, कम वैल्यू पर काम करें, कम अंडर एस्टिमेट करते हैं तो। तो H H star under estimates H, ये होगा इसका आंसर। लेकिन बाकी सारा और क्यों नहीं होगा, क्योंकि H star as equal to H तो ये नहीं होगा। H star, H star over estimate H, ये भी नहीं होगा। देखिए, आपको मैं बता दूं, अंडर यानी कम, बस आप ये सोच के चलिए, ओवर यानी ज़्यादा, तो ये हमेशा दिमाग में रखिए। तो आप एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल सोचिए कि अगर आप जाते हैं कोई सामान खरीदने, मान लीजिए कि मैं गई एक ये नोटबुक लेने, ये नोटबुक मुझे मान लीजिए कि 200 का मिलता है। मैंने घर से सोचा कि मे बी ये 100 में आ जाए, तो जब मैं फर्स्ट, मैंने क्या सोचा, कम सोचा, मैं इसको 100 सोचकर गई मार्केट में, मैंने कम सोचा, अंडर एस्टिमेट करके गई, और जब मैं शॉप पे गई तो वहाँ वो 200 का आया। तो मैं क्या करूँगी, नेक्स्ट शॉप पे जाऊँगी और वहाँ फिर देखूँगी, मतलब मैं सबसे जो मिनिमम होगा वो ढूंढूंगी, यानी कि मैं प्रॉफिट में हूँ। आप डेली लाइफ से इसको मिला के देख लीजिए।
तो हम हमेशा किसी भी चीज़ को अंडर एस्टिमेट में ही, अंडर एस्टिमेट लेंगे तभी हमें ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिलेगा। वही अगर मैं घर से ही सोच के चलूँ कि अरे नहीं थ्री हंड्रेड में आ जाएगा नोटबुक, और वहाँ मैं पहुँची, यानी कि मैं ज़्यादा सोच के गई हूँ घर से, वो टू हंड्रेड का ही है, तो हमें वहाँ जैसे वो फर्स्ट शॉप पे ही टू हंड्रेड में मिलेगा तो हम खुश हो जाएँगे, अरे मैं तो थ्री हंड्रेड का सोच रही थी, या मैं तो जानती हूँ कि थ्री हंड्रेड में आएगा लेकिन ये टू हंड्रेड में ही आ गया। तो हम क्या किए, वहाँ ओवर एस्टिमेट करके गए, तो हम, टू, हम थ्री हंड्रेड भी दे सकते थे अगर कोई थ्री हंड्रेड माँगता तो। तो ये तो फ़ायदे का सौदा नहीं है। तो हमेशा हम अंडर एस्टिमेट में ही जाएँगे तभी ऑप्टिमल सॉल्यूशन होगा, मतलब कि हम कम सोचकर हमें चलना चाहिए। मान लीजिए कि आपको अगर पेरेंट्स से मिलता है थाउजेंड रुपीज़ की, हाँ चलो पॉकेट मनी तुमको मिला, तो आप क्या सोच के चलेंगे कि आप दो हज़ार का खर्च कर दें? नहीं, आप सोचेंगे कि थाउजेंड मिला है तो मैं फाइव हंड्रेड खर्च करूँ, फाइव हंड्रेड मैं उसमें से भी सेव कर लूँ। तो हमें कम सोच कर ही चलना चाहिए और वो ऑटोमेटिक थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, लेकिन ये चीज़ हमेशा दिमाग में रखिएगा कि अंडर एस्टिमेट कीजिएगा तो ऑप्टिमल सॉल्यूशन मिलेगा। ठीक है, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था। उसके बाद फिर देखिए ये अगला क्वेश्चन है, क्या है, the mean in analysis process centers around the detection of difference between the current state and goal state. Once such a difference is isolated, an operator that can reduce the difference, ये देखिए reduce the difference, ये एक कीवर्ड है, must be found, but perhaps that operator cannot be applied to the current state. So a sub problem of getting to a state in which it can be applied is set up. The kind of backward chaining is which operator are selected and then the subgoals are set up to establish the precondition of operator is called. अब देखिए आप इतना लंबा क्वेश्चन देखेंगे, बोलेंगे इतना टाइम इसमें वेस्ट होगा, मैं क्या करूँ, इसको हम लोग कुछ भी तुक्का लगा के छोड़ देंगे। लेकिन हम यहाँ देखिए ऑप्शन से जा सकते हैं। क्या होता है बैकवर्ड प्लानिंग, क्या होता है गोल स्टेक प्लानिंग, क्या होता है ऑपरेटर ओवरलोडिंग, क्या होता है ऑपरेटर सब गोलिंग क्या होता है। यहाँ रिड्यूस द डिफरेंस एक टर्म है और यहाँ ऑपरेटर सब गोलिंग एक टर्म है, और हम यहाँ जानते हैं कि ये मीन मीन एंड एनालिसिस प्रोसेस है। इसमें हम ऑपरेटर सब गोलिंग का यूज़ करते हैं। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि इसमें इसका यूज होता है। देखिए ये मैंने बताया है, problem solving search technique, limiting searches in AI, mixture of backward and forward search technique, solve the major part first and then minor part, general problem solver, solver GPS, gluing भी इसमें होता है, मेजर टर्म को पहले सॉल्व किया जाता है, माइनर को बाद में सॉल्व किया जाता है। Generally we focus on major problem, ये रिकर्सिव भी होता है, करंट सब गोल होता है, ऑपरेटर सब गोलिंग यहाँ मैंने दिया था, operator sub goaling create sub goals to achieve main goal. तो यहाँ सब गोल को बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? जैसे हम यहाँ मेजर और माइनर टर्म बोल रहे हैं, मेजर पार्ट को हम पहले सॉल्व करते हैं। Generally we focus on major problems, तो हम मेजर पार्ट को पहले, तो एक हम गोल सब गोल बनाते जाएंगे। यहाँ पे ये इस तरह से यूज़ होता है। करंट स्टेट से हम इधर आ रहे हैं, बैकवर्ड स्टेट इधर आते हैं, यहाँ गोल स्टेट मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक जैसे ये इमेज देख लीजिए, इसमें हम इनिशियली इधर से आ रहे हैं, हम इधर से भी जा रहे हैं, बीच में ये गोल है, तो ये मीन इन एनालिसिस का है सॉल्यूशन। अब आप एक चीज़ समझ लीजिए, we are trying to reduce the difference between current and goal state using operators. मैंने आपको सारा देखिए, ये पूरा जो मेरा ये नोट्स है, ये, ये इमेज और ये जो क्रिस्प नोट्स है, ये सारा आप देखिए पूरा आपको क्वेश्चन में साथ में दिख गया है ना। तो, ये तो आपको ये कीवर्ड्स पहचानने हैं, सब गोलिंग, रिड्यूस द डिफरेंस, ठीक है, gluing, major term, focus on major problem first, backward forward search technique, mixture of backward forward search technique, limiting search in AI, problem solving technique, mean and analysis, सारे टर्म आपको देखिए मैंने एक जगह दे दिया। देखिएगा इससे कितना और क्वेश्चन आपको मिलेगा। और पहले भी जो मैं दे चुकी हूँ उसमें भी ये इमेज मैंने यूज़ किया है, ये टर्म आ रहा है, ये नोट्स कितने इंपॉर्टेंट है। तो मैं बिल्कुल क्रिस्प, आप बिलीव नहीं करेंगे, मैंने बहुत सारे सोर्स को देखा, पढ़ा, जाना, ऑब्जर्व किया और बहुत इस पे समय लगाया, तब जाकर आप लोग खुद भी पढ़ रहे हैं तो आपको भी पता चलता होगा कि किसी चीज़ में आपका कॉन्फिडेंस आता है, आप उसको कॉन्फिडेंटली बता पाते हैं, तो उसके पहले आपने उसको कितना समय दिया है। तो ये नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन I think कि आपको इसका अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसका ऑप्शन सी होगा आंसर, ऑपरेटर सब गोलिंग, ठीक है। ऑपरेटर ओवरलोडिंग नहीं होता है, ये सब चीज़ मतलब आप सीधे इसमें से सुन लीजिए क्या है, ठीक है। अब देखिए फिर मेन एंड एनालिसिस से क्वेश्चन है। Main ends analysis process centers around the detection of difference between, देखिए difference between, detection of difference between the current state and the goal state. Once such a difference is found, then the then to reduce the difference, uh, one applies क्या। देखिए मैं यहाँ दो स्लाइड तो यूज़ कर नहीं रही हूँ कि एक में ब्लैक मिले फिर आपको ग्रीन मिले ऐसा, तो मैं डायरेक्ट यहाँ बता दे रही हूँ। बस बात है समझने से, अगर आपको समझ में आ जाता है, याद रहता है, दिमाग में बैठ जाता है, तो आंसर देखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पहले स्टार्टिंग में आप आंसर देखिए, कोई दिक्कत नहीं है उससे। तो इसमें क्या है, a forward search that can reduce the difference, a backward search that can reduce the difference, a bidirectional search that can reduce the difference, an operator that can reduce the difference. अब देखिए आपको ऑपरेटर, ऑपरेटर का हम यहाँ यूज़ करते हैं, फिर से ये मैं नोट्स ला रही हूँ यहाँ पे। Operator sub goaling create sub goals to achieve the main goal. We are trying to reduce the difference between current and goal state using operators. ठीक है, ये मिला आपको। ये सारे मैंने ऑथेंटिक सोर्स से, बुक से, और बिल्कुल जो मैं यहाँ दे रही हूँ, मैं अपने जानकारी में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं इसको सही दे रही हूँ। आपको इसमें डाउट करने की ज़रूरत नहीं कि मैम ने पता नहीं क्या लिख दिया होगा या गलती से लिख दिया होगा, नहीं, मैं बिल्कुल अच्छे से इसको परख के देख के और तब जाके ये आप लोगों को प्रोवाइड कर रही हूँ, क्योंकि किसी भी तरह मैं स्टूडेंट्स को मिसगाइड नहीं कर सकती हूँ, उनको कंफ्यूज नहीं कर सकती हूँ, उनको निगेटिव अपोजिट डायरेक्शन में नहीं ले जा सकती हूँ। आप फॉरवर्ड जाएं, आप आगे बढ़ें, आपका नॉलेज बढ़े, आप और कॉन्फिडेंट हो, यही मेरा टारगेट है। चलिए अगला एक क्वेश्चन हम देखते हैं। और आप लोग ये फॉर्मेट भी बताइएगा कि आपको यहाँ नोटबुक से पढ़ने में तो कोई दिक्कत नहीं है या फिर स्लाइड्स ही चाहिए, जैसा आप लोगों को आप लोग सजेस्ट कर सकते हैं। देखिए, how does randomized hill climbing choose the next move each time. कैसे randomized hill climbing choose the next move each time, कैसे? It generates a random move from move set and accept this move. It generates, uh, generates random move from, uh, Whole state space and accept this move. It generates a random move from move set and accept this move improves the evaluation function. अब इवेल्युएशन फंक्शन एक की आपको मिला। It generates a random move from which from whole state space and accept this move only if this move improve the evaluation. यहाँ ओनली आ गया, ये नहीं होगा। तो इसमें आप यहाँ देख सकते हैं कि हिल क्लाइंबिंग में क्या होता है। हिल क्लाइंबिंग में मैंने इसके भी नोट्स आपको बताए थे, है ना। Generate and test, British Museum, plan generate and test, ये तीन तरह से आपको मैंने बताया था कि ऐसे होता है। तो सिंपल हिल क्लाइंबिंग में क्या होता है, evaluates one neighbouring node at a time, select the first optimised next node, ठीक है। तो यहाँ वन नेबरिंग नोड को हम देखते हैं। और इस स्टीपेस्ट एक्सेंट हिल क्लाइंबिंग में क्या होता है, evaluates all, evaluates all neighbouring nodes at a time, select the one closest to the solution state. और स्टोकेस्टिक हिल क्लाइंबिंग में क्या है, selects a neighbouring node at random, evaluate it and decide whether to move it और एग्जामिन अनदर। तो ये तीनों का अलग है। इसमें एक नेबरिंग नोड को देखता है सिंपल हिल क्लाइंबिंग में, स्टीपेस्ट एक्सेंट में है सारे को एक साथ, अ, इवेल्युएट करता है और क्लोजेस्ट को चूज़ करता है, और इसमें, अ, कोई भी नेबरिंग नोड को रैंडमली चूज़ करता है और उसके बाद फिर एग्जामिन करता है कि क्या हम गोल के नियर जा रहे हैं या फिर नहीं। तो it generates a random move from move set and accept this move, improve the evaluation function, ठीक है। रैंडमाइज, ठीक है, रैंडमाइज तो कौन सा हो गया, यहाँ पे हो गया ये selects neighbouring node at random, evaluates it and decide whether to move it और एग्जामिन अनदर। ये मैं आपको प्रीवियस वीडियो में इसको अच्छे से समझा चुकी हूँ। तो, अ, ये रैंडम मूव सेट का आपको पता चल गया कि क्या होता है इवैल्यूएशन फंक्शन को इंक्रीज करने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। ये क्या है, कंसीडर ए थ्री पजल, ये गेम प्लेइंग का क्वेश्चन है। Consider a three puzzle where like in the usual eight puzzle game a tile can only move to an adjacent empty space. Give the initial state, given the initial state. आपको इनिशियल स्टेट यहाँ दिया हुआ है। Which of the following state can not be reached, हम इसमें से किस स्टेट पर रीच नहीं कर सकते हैं। तो हमें ये दे दिया है वन टू एंड थ्री, ये टाइल है। तो आपको पता है कि जो टाइल खाली है हम वहाँ पर जा सकते हैं, या तो हम, अ, मतलब हम ऐसे या तो हम वर्टिकली जा सकते हैं या तो हम हॉरिजॉन्टली जा सकते हैं। ये हम डायगोनली नहीं चल सकते हैं कि टू यहाँ जंप करके आ गया, ऐसा नहीं हो सकता है। इस तरह से डायगोनली ये नहीं हो सकता है, लेकिन ये हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल होगा, ठीक है। तो हम एक टाइल को वन को यहाँ ला सकते हैं या थ्री को यहाँ ला सकते हैं, इस तरह से ये चलता है। ये बिल्कुल सिंपल गेम है बच्चों का जो होता है। तो मैंने यहाँ क्या किया, यहाँ पे आपको A B C D question में दिया हुआ है कि कौन कौन सा ये चार स्टेट दिया है, इसमें से कोई एक स्टेट जो नहीं रीच कर सकते हमको वो निकालना है। तो मैंने क्या किया, ये वन टू थ्री इस स्टेट से, इस स्टेट से मैंने इस थ्री वाले टाइल को यहाँ खिसका दिया, ठीक है। तो मैंने ये किया। उसके बाद मैंने क्या किया कि अब इस स्टेट में और क्या चेंज कर सकते हैं, हम टू को यहाँ ले आए, तो मैंने टू को यहाँ ला दिया। अब टू को यहाँ ला देने के बाद क्या है, तो मैं ये वन को यहाँ ले जा सकती हूँ, टू यहाँ वापस जाएगा तो प्रीवियस स्टेट के बराबर हो जाएगा, तो मैं वन को इधर ले जाऊँगी, तो वन को मैं ले गई। उसके बाद फिर अब ये स्पेस खाली है, तो अगर वन को वापस यहाँ लाऊंगी तो यही स्टेट आ जाएगा, तो फिर मैं थ्री को ऊपर ले जाती हूँ, तो ये हो गया स्टेट मिल गया। अब थ्री को वापस नीचे लाऊंगी तो ये स्टेट है, तो मैं क्या करूँगी, टू को इधर ले आऊँगी, तो मैं टू को यहाँ ले आई, ये स्टेट मिल गया। उसके बाद फिर मैं यहाँ से वन को ऊपर ले गई, नीचे है तो इसको ऊपर ले गई। फिर मैं यहाँ थ्री था, थ्री इस पोजीशन पे था तो थ्री को यहाँ ले आई। फिर अगला स्टेट क्या मिल सकता है कि टू ऊपर था, टू टू नीचे था, तो टू को मैं यहाँ ऊपर ले जाऊँ। फिर क्या है कि ये वन वन यहाँ राइट साइड में था, इसको मैं लेफ़्ट में ले आऊँ। फिर यहाँ पे थ्री ऊपर है तो थ्री को मैं नीचे ले आऊँ। फिर यहाँ पे मैं थ्री नीचे आ गया, वन नीचे था, टू यहाँ लेफ़्ट साइड में था, टू को राइट साइड में ले जाऊँ। फिर यहाँ वन को ऊपर ले जाऊँ, टू और थ्री सेम जगह पे। उसके बाद जो है ये इसी के जैसा आ जाता है, अगर थ्री को हम इधर खिसकाते हैं तो ये फर्स्ट स्टेट जो मैंने इसके बाद बढ़ाया था वो है। तो इतने सारे स्टेट मैंने निकाले कि ये ये पॉसिबल स्टेट्स हैं। अब इसमें आपको क्वेश्चन से बोला है मिलाने को कि थ्री वन टू, तो मैंने इसको पहले घेर दिया है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो थ्री वन टू, तो थ्री वन टू ये स्टेट मिल गया। चलिए बी में क्या है, फर्स्ट स्टेट ब्लैंक है और थ्री वन टू, तो फर्स्ट स्टेट ब्लैंक है, ये है देखिए थ्री वन टू। आप खुद इसको करके देख सकते हैं, आप रफ कॉपी पे कीजिए, आप किसी भी बोर्ड पे कीजिए, उसको इरेज कीजिए, बहुत कॉन्फिडेंस आएगा खुद से, हाथ से, अपने हाथों से कीजिए। उसके बाद सी स्टेट है one three and two, one three and two, one three and two, मतलब कि वन के राइट साइड में थ्री कहीं नहीं मिल रहा जो यहाँ है, हमेशा वन के लेफ्ट आपको मिलेगा, ऊपर मिलेगा। वन के राइट साइड में थ्री यहाँ है, लेकिन ये इससे नहीं मैच कर रहा है, फिर टू इधर आ जा रहा है, है ना। तो ये थ्री को अगर मैं यहाँ ले जाऊँ तो भी ये नहीं मैच करेगा, वन टू थ्री वाला आ जाएगा फिर। तो ये ये हम स्टेट नहीं रीच कर सकते हैं, ठीक है। और ये डी वाला स्टेट यहाँ आ गया। तो इतने सारे स्टेट मिले। तो ये गेम प्लेइंग का है। अगर हम इसको पहले प्रैक्टिस कर लें, ऐसा ऐसा मान लीजिए पांच क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो उस पांच क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने में आपका जितना दिमाग लगेगा तो वो एग्ज़ाम का आपका टाइम बचाएगा। एग्ज़ाम में आपको आइडिया डेवलप हो चुका रहेगा और आप उसको ईज़िली कर सकेंगे। इतना सारा स्टेट थोड़ी ना डेवलप करके देखेंगे वहाँ पे। वहाँ पे आप अपने प्रीवियस प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग आप उसको फास्ट कर लेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। Which of the following is not an informed search technique? इसमें से कौन सा है जो इन्फॉर्म सर्च टेक्निक नहीं है? तो इन्फॉर्म को हम क्या बोलते हैं? ह्यूरिस्टिक भी बोलते हैं, है ना, ह्यूरिस्टिक सर्च टेक्निक। तो हिल क्लाइंबिंग क्या है? ह्यूरिस्टिक है। बेस्ट फर्स्ट सर्च क्या है? ह्यूरिस्टिक है। ए स्टार क्या है? ह्यूरिस्टिक है। डेप्थ फर्स्ट सर्च जो है नहीं है। ये मैंने आपको पहले मैं बता चुकी हूँ। इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। यहाँ पे और हिल क्लाइंबिंग की मैंने अच्छे से वीडियो में एक्सप्लेनेशन दिया है प्रीवियस वीडियो में। अगर इससे आपको ये सारे एल्गोरिथम को पढ़ना है डिटेल में, इसका कॉन्सेप्ट जानना है तो आप प्रीवियस वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Consider the following sentences regarding A star an informed search strategy in artificial intelligence. A star expands all node with F N is less than C. अब ये ह्यूरिस्टिक वाला हो गया कंडीशन। मैंने बताया कि हमेशा वो लेस देन या इक्वल टू और इक्वल टू भी अगर रहता है तो हम इसको कंसीडर करेंगे।
ठीक है, लेस देन हो या बराबर हो। मान लीजिए कि मैंने एस्टिमेट किया कि मुझे हंड्रेड रुपीज़ में ये नोटबुक चाहिए, तो या तो ये हंड्रेड में मिले या तो हंड्रेड से कम में मिल जाए तो हम खुश होंगे। लेकिन अगर हम हंड्रेड सोच के गए हैं और वो टू हंड्रेड में मिल रहा था तो डबल हो जाएगा, तो ज़्यादा तो उसको हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे, हम और सर्च करेंगे आगे और हम अगले, तो हम एक्सप्लोर किसको, एक्सपेंड किसको कर सकते हैं जो कि लेस देन हो, अंडर एस्टिमेट हो, कम हम सोच कर चलेंगे, ज़्यादा सोच कर नहीं चलेंगे। A star explain no nodes with number nodes with F N is greater than C star, तो नहीं, ग्रेटर देन को नहीं करते हैं। Here C star is the cost of the optimal solution path, which of the following is correct with respect to the above statement. ठीक है, तो इसमें both statement A and C are true हो गया। तो इतना मैंने अभी करा दिया आपको, और इसके बाद, इसके बाद आपको मैं अगले नेक्स्ट डियर फ्रेंड्स प्लीज़ अगर मेरे एफ़र्ट्स आपको लग रहे हैं कि पॉजिटिव हैं और आपको कुछ इसमें बेनिफिट हो रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अगर ये यूज़फुल है तो नीडी पर्सन जो इसको, जिसकी, जिसको इसकी ज़रूरत है उसके साथ शेयर कीजिए। लाइक कर सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो। सब्सक्राइब कीजिए फ्यूचर में अगर आपको previous year question NTA UGC NET computer science के चाहिए और पेपर वन के तो। और कमेंट में आप बता सकते हैं कि आपको क्या और इम्प्रूवमेंट चाहिए, क्या चेंजेस चाहिए, क्या आपको अच्छा लगता है और आप कौन सा टॉपिक, कौन सा क्वेश्चन, क्या डाउट है आपके, आप सब कुछ यहाँ कमेंट में बता सकते हैं। Thank you. और फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और बहुत सारे previous year question को लेके उनके बेस्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। Thank you friends, thank you.